दोस्तों ओम नमः शिवाय, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं देवगुरु बृहस्पति के गोचर का धनु राशि के लोगों पर क्या प्रभाव देखने को मिलेगा। देवगुरु बृहस्पति का गोचर बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है और बृहस्पति जब गोचर करते हैं तो जिन भावों पर बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है वहां अमृत के समान शुभ फल की प्राप्ति होती है। बृहस्पति को ज्योतिष में जीव भी कहा गया है। बृहस्पति शनि के बाद दूसरे मंद गति से चलने वाले ग्रह माने गए हैं और यह लगभग तेरह महीने में एक राशि का भ्रमण कर दूसरी राशि में परिवर्तन कर जाते हैं। पिछले साल 22 अप्रैल 2023 को बृहस्पति अपनी स्वराशि मीन से निकलकर अपने मित्र मंगल की राशि मेष में प्रवेश कर चुके थे और अब यही देवगुरु बृहस्पति 1 मई को दैत्यगुरु शुक्र की राशि वृषभ में गोचर करने जा रहे हैं। यह गोचर 1 मई को दोपहर दो बजकर उनतीस मिनट पर होगा और अपने गोचर के दो दिन बाद ही यानी 3 मई 2024 को रात दस बजकर आठ मिनट पर देवगुरु बृहस्पति अस्त अवस्था में चले जाएंगे और इस अस्त अवस्था से लगभग एक महीने के बाद यानी 3 जून 2024 की सुबह तीन बजकर इक्कीस मिनट पर अस्त अवस्था से उदय अवस्था में आ जाएंगे। जिस दौरान देवगुरु बृहस्पति अस्त होते हैं उस दौरान शुभ मांगलिक कार्यों जैसे विवाह आदि पर रोक लग जाती है, ये नहीं किए जाते। बृहस्पति के उदय होने पर ये कार्य फिर से शुरू हो जाएंगे। वृषभ राशि में विराजमान रहकर बृहस्पति 9 अक्टूबर 2024 को सुबह दस बजकर एक मिनट पर वक्री अवस्था में अपनी वक्री चाल शुरू कर देंगे और उनकी यह चाल अगले साल 4 फरवरी 2025 की दोपहर एक बजकर छियालीस मिनट तक रहेगी। बृहस्पति को शुभ और वृद्धि कारक ग्रह कहा जाता है क्योंकि जिन जिन भावों पर बृहस्पति की दृष्टि पड़ती है अपनी शुभ दृष्टि से उन भावों की ओर उनसे संबंधित फलों की वृद्धि करते हैं। देवगुरु बृहस्पति जीवन के विभिन्न क्षेत्रों जैसे प्रगति, प्रेम जीवन, स्वास्थ्य, परिवार और संतान से मिलने वाले समर्थन आदि को प्रभावित करते हैं। यह अवधि आनंद और वृद्धि की दृष्टि से अच्छी रहने की संभावना है क्योंकि यह आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन लेकर आएगी। बता दें कि जब देवगुरु बृहस्पति शुक्रदेव की राशि तुला या वृषभ में गोचर करते हैं तो इनका प्रभाव काफी शक्तिशाली होने के साथ साथ महत्वपूर्ण भी होता है। धनु राशि के लोगों के लिए बृहस्पति देव लग्न और चौथे भाव के स्वामी हैं और ये आपके छठे भाव में गोचर करने जा रहे हैं। तो बृहस्पति का यह गोचर उन जातकों की कुंडली में उन्नति लेकर आएगा आपकी रचनात्मकता में वृद्धि होगी, नए नए आइडियाज़ आपके दिमाग में आएंगे, जिसके बल पर आप नए अवसर प्राप्त करेंगे। इस दौरान आपको कड़ी टक्कर का सामना भी करना पड़ सकता है, इसलिए थोड़ा सावधान भी रहना होगा। इन लोगों को कैरियर में तरक्की पाने की राह में उत्पन्न समस्याओं पर जीत हासिल करने के लिए काफ़ी प्रयास करने होंगे, यानी कठिन परिश्रम आपको करना होगा। गुरु गोचर की अवधि में निवेश करने और लाभ होने की प्रबल संभावना है, लेकिन फिर भी इन जातकों को अपने खर्चे पर थोड़ा सोच समझकर ध्यान रखना होगा। इस दौरान आपके सामने खर्चे आ, आ सकते हैं, इसलिए बहुत ही सावधानी से योजना बनाकर चलना होगा। यानी यहाँ स्थित होकर देवगुरु बृहस्पति आपके खर्चों में बढ़ोतरी का संकेत देते हैं। आपको अपनी स्वास्थ्य समस्याओं के प्रति भी सावधानी रखनी होगी, क्योंकि इस दौरान आपके बीमार होने के योग बन सकते हैं। राशि स्वामी का षष्ठ भाव में जाना कोर्ट या कचहरी के मामलों में व्यस्तता दिखाता है। ऐसे किसी मामले में यदि आप पहले से लगे हुए हैं तो इस दौरान आपको और ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता पड़ेगी, उस पर धन खर्च भी करना पड़ेगा। यदि आप किसी बैंक से लोन चाह चाहते हैं तो इस अवधि में वह लोन आपको मिल सकता है। बृहस्पति आपकी नौकरी में अच्छी स्थितियों को निर्मित करेंगे, लेकिन विरोधियों को लेकर आपको थोड़ा सा सावधान रहना होगा, क्योंकि आपके विरोधी आपको परेशान कर सकते हैं। आपको निरंतर प्रयास करना होगा कि अपने विरोधियों से दो कदम आगे सोचें। षष्ठ भाव में स्थित होकर देवगुरु बृहस्पति अपनी पंचम दृष्टि से आपके दसम भाव को, सप्तम दृष्टि से आपके बारहवें भाव को और नवम दृष्टि से आपके दूसरे भाव को देखेंगे। तो जिन भावों को देवगुरु बृहस्पति देखेंगे वहां काफी अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। यहाँ पांचवी दृष्टि दसम भाव पर है, कैरियर और व्यवसाय के भाव पर, जिसमें आपके ऊपर अतिरिक्त दबाव हो सकता है। आपको अधिक प्रयास, अधिक मेहनत करनी होगी, लेकिन आपका कैरियर और व्यवसाय ऊंचाइयों पर होगा, अच्छा उन्नति करने वाला होगा, अच्छा लाभ देने वाला होगा। सप्तम दृष्टि से आपके बारहवें भाव को, तो यहाँ विदेशी स्रोतों से आपको लाभ की प्राप्ति होगी। स्वास्थ्य भी खराब हो सकता है, तो ऐसे में स्वास्थ्य पर ध्यान रखना होगा। आयात निर्यात के कार्य से अंतर्राष्ट्रीय कंपनियों में कार्य कर रहे लोगों को अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी। और दूसरे भाव को नवम दृष्टि से देखेंगे तो धन लाभ होगा, अच्छी बचत भी होगी, लेकिन खर्चे भी होंगे। कठिन प्रयासों से आपको सफलता मिलेगी। इस दौरान किसी भी संपत्ति में हाथ ना डालें, क्योंकि वह विवादित हो सकती है, उसके कारण आपको कुछ परेशानियां भी उठानी पड़ सकती हैं। इस गोचर काल में आपको अपनी माताजी के स्वास्थ्य पर ध्यान रखना होगा।
आवश्यकता होने पर चिकित्सक से संपर्क करना होगा। धार्मिक यात्राओं के योग बनेंगे। आप तीर्थ स्थलों की यात्रा कर सकते हैं। द्वादश भाव पर देवगुरु की दृष्टि खर्चे में अधिकता को दिखा रही है। आपकी प्रवृत्ति रहेगी इस दौरान धन को अलग अलग कामों में खर्च किया जाए। हालांकि वे अच्छे कार्य ही होंगे जिन पर आपको ध्यान देना होगा। कठिन चुनौतियों के बाद धन प्राप्ति के योग भी बनेंगे। आपकी अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। उल्टा सीधा बोलने की वजह से कुछ विरोधी उत्पन्न हो सकते हैं और आपकी वाणी घर में भी खटास पैदा कर सकती है, घर यानी आपके परिवार में, दाम्पत्य जीवन में, इसलिए वाणी पर संयम रखना होगा। तीन मई से तीन जून के बीच बृहस्पति महाराज अपनी अवस्था में रहेंगे, अस्त अवस्था में, जिससे आपको अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखना होगा। इस अवधि में कोई बीमारी आपको परेशान कर सकती है। कोलेस्ट्रॉल या पेट से संबंधित समस्याओं में बढ़ोतरी हो सकती है। जो लोग मधुमेह से पीड़ित हैं उन्हें ज़्यादा ध्यान देना होगा। नौ अक्टूबर से देवगुरु बृहस्पति अपनी वक्री चाल प्रारंभ करेंगे। यह अवधि आपके कार्यों में अच्छी सफलता तो दिलाएगी, लेकिन स्वास्थ्य को बिगाड़ सकती है। तो ऐसे में स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान रखना होगा। इसलिए अक्टूबर से दिसंबर तक अपने स्वास्थ्य पर अच्छे से ध्यान दें। प्रेम जीवन की बात करें तो धनु राशि के लोगों को रिश्ता पार्टनर के साथ मजबूत होगा। अपने करीबियों, विशेषकर पार्टनर के साथ अच्छा समय बिताते हुए नजर आएंगे, जिससे आपके बीच आपसी समझ मजबूत होगी, रिश्ता भी बेहतर होगा। आप दोनों एक दूसरे की ज़रूरतों को लेकर सतर्क रहेंगे। गुरु बृहस्पति के मंत्र का प्रतिदिन एक सौ आठ बार जाप करेंगे तो आपकी परेशानियां हल होंगी और अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जय माता दी दोस्तों।